दुबई में से आज समय निकाला और वहां तो ये खेल आपका बड़ा तनावपुड रहता है उसमें भी आपने और अपनी भागदोर बड़ी जिन्गी में अभी जो फिटनेस रूटीन फॉलो करते हैं मैं जुरूर चाहूँगा देश भी जानना चाहेगा क्योंकि नवजवान आपको आपके हर गतिविती को देखता है ये आपको कैसे बदद करता है पहली बात तो बहुत बहुत धन्यवाद सार यहां पर हम सब को बुलाने के लिए एक सब लोगों ने फिट इंडिया मूवमेंट के बारे में बात करी और इसके फायदे इसके लाभ हमको रोज अपनी डेली लाइफ में किसी ना किसी तरीके से दिखते हैं भी बहुत करण अच्छी बाते रखी बहुत इंस्परेशनल उनका भी काम रहा है उनकी जर्णी रही है पिछले कुछ सालों में मैंने भी बहुत ऑब्सर्व किया और मेरे खुद की एक्सपरियंस में सर एक ट्रांजिशन एक्सपरियंस करने को मिला मुझे कि जिस PD में हम खेलना शुरू हुए और जो उस समय खेल की हमारी डिमांड्स थी वो बहुत तेजी से बदली एक समय के बाद और मुझे ये एक्सपिरियंस हुआ कि जो एक हमारा सिस्टम बन चुका था हमारा एक रूटीन बन चुका था वो हमारे खेल के डिमांड्स के लिए सही नहीं था और उसे बदलना जरूरी था क्योंकि हमारा खेल बहुत तेजी से आगे बट रहा था और मुझे ऐसा महसूस हुआ कि हम कुछ फिटनेस के पॉइंट आफ यू से पीछे छूट जा रहे थे हमारी स्किल में कभी कोई प्रॉबलम नहीं थी तो एक स्वामी जी ने भी बात रखी आपने भी बात करी मिलिन जी ने भी पहले बताया एक जो सिल्फ रियलाइजेशन की बात है कि आपको खुद से रियलाइज हो कि मुझे क्या बदलना है अपने अंदर तो मुझे वो एक समय पे खुद भी experience हुआ कि नहीं fitness जो है वो priority होनी चाहिए और अगर मैं आपको honestly बताओं तो पहले खेल को अच्छा करने के लिए fitness मैंने शुरू करी लेकिन आज अगर practice मिस भी हो जाए तो मुझे इतना खराब नहीं लगता लेकिन अगर फिटनेस session मेरा मिस हो जाए एक्टिविटी मिस हो जाए तो मुझे ज्यादा खराब लगता है तो इसके फायदे जो है सर वो पहले है आपको यह जो नया मंत्र जगा तो दिलने के छोले बटूर कोई बहुत दुखतार हुआ होगा बहुत जादा सर मतलब जो अभी हमने थोड़ी देर पहले बात करी कि हमारा जो नेटिव डायट है जिस रीजन से हम आते हैं उसका जो हम वो खाते हैं उससे कभी मैंने कभी experience नहीं किया कि health issues हुए हो या किसी को कोई बिमारियों का सामना करना पड़ा हो मेरी खुद के experience में मेरी नानी मैंने बहुत समय तक बेखा इतनी जादा उमर में भी उनकी health हमेशा ठीक रही हमेशा उन्होंने घर का simple खाना खाया तो मैं जब बड़ा बड़ा तो शेहरी खाना मतलब बहुत जादा भार का खाना होता था खेलने कुदने जाते तो आते जाते बहुत सारी चीज़े ऐसी खाली कि जो health point of use अच्छी नहीं है तो diet का भी एक बहुत बड़ा contribution था जो discipline नहीं था तो फिटनेस, physical fitness और diet दोनों change करना पड़ा था उसके वज़ा से ही changes आने शुरू हुए और मैं इस चीज़ से इसलिए relate कर पाता हूँ क्योंकि जैसे हमारे खेल में changes आए आज की life की भी demands बहुत जादा हो गए हैं बहुत hectic हो गई लाइफ तो अगर हम अपनी fitness को उस space के साथ नहीं रखेंगे, sink में नहीं रखेंगे तो हम पीछे शूटते चले जाएंगे तो अगर हम लोग अपनी fitness को नहीं improve करते तो हमारे खेल में भी आज हम बहुत पीछे चूटते चले जाते क्योंकि आप सिरफ अपनी skill पर depend नहीं कर सकते हैं आपका जो mental strength है वो आपका शरीर कितना तंदरुस्त है और आपका दिमाग कितना तंदरुस्त है उस दोनों का एक combination साथ में चलता है तो अगर मेरा शरीर सपोर्ट नहीं कर रहा है जो मेरा दिमाग सोच रहा है तो मैं जो करना चाहता हूं मैं नहीं कर पाँगा अब जो पने अनुभण में मैंने यह चीज़ experience करी है वो यह है कि खाने के बीच में समय देना बहुत जरूरी है हम लोग बहुत बार खाते हैं और फिर बड़ी मील के बाद वो छोटा पुटा खाते चले जाते पूरा दिन तो वो जो हमारा सिस्टम है उसको कहीं प्रोसेस करने का मौका ही नहीं मिलता खाने को और रात तक हम खाते चले जाते तो मैं जब छोटा भी था तो साड़े-क्यार क्ले में के लिए जो आप खा रहे हैं तो उसके लिए बहुत जरूरी है कि आपके इंटेंशन ठीक होनी चाहिए फिर अक्जाइंगी आपके रिजल्ट्स भी वह से आएंगे बार मैने सुना है कि इन दिनों टीम के लिए यह यो-ई-टिस्ट हो रहा है क्या ये केप्टन को भी यो टेस्ट करवाना पड़ता है कि आपको छुटी होती हो और यो टेस्ट होता क्या है क्या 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 करना पड़ता है सर टेस्ट यह बहुत जरूरी था फिटनेस पॉइंट ऑफ यू से अगर आप ग्लोबल फिटनेस लेवल की बात करें तो बाकी टीमों से हमारा लेवल अभी भी कम है और हम चाहते हैं कि वो लेवल हम उपर लेके जाएं जो एक बेसिक रिक्वार्मेंट है आज की डेट में हम लोग फोकस करते हैं कि जैसे T20 मैच हो गया या वंडे मैच हो गया वो एक दिन में खतम हो जाता है लेकिन अगर हम टेस्ट मैच की बात करें जो पांच दिन आपको खेलना है हर शाम को आपको वापस जाना है अगले दिन फ्रेश आना है तो उस पॉइंट ऑ फिटनेस जो बहुत जरूरी था और मैं सबसे पहले मैं ही जाके भागता हूँ और यह कंडिशन है कि अगर मैं भी फ्रेल हो जाओंगा तो सिलेक्शन के लिए मैं भी अवेलिबल नहीं हूँ तो I think यह सिस्टम और यह कल्चर सेट करना बहुत जरूरी होता है और उससे क्या होता है सर ओ दूसरे तीसरे चौथे दिन आके वो effort डालना है फील्ड पे तो वो डाल सकते हैं पहले क्या होता था स्किल हमारे पास हमेशा से रही है लेकिन शायद जो मैंने आपको बोला हूँ transition मैंने जो experience किया हम लोग वो जरूरी समय जो आता है जहां पर शरीट ठक जाता है और टीम से आ रहे हैं तो एक एक सर बेंचमार्क इलीट स्पोर्ट्स में होना जरूरी है उससे एक फिटनेस मैं देख रहा हूं कि आपका time management तो ही है लेकिन फिर भी आपकी activity इतनी नजर आती है मैं मैं भी कभी कभी follow करता हूं कभी ठकान नहीं लगती किया आपको सिर्फ ठकान अगर मैं honestly आपको बोलूँ ठकान हर किसी को होती है अगर आप physical effort करेंगे तो ठकान होगी लेकिन अगर आपका lifestyle अच्छा है अगर आप खा अच्छा रहे हैं अगर आप fitness regularly कर रहे हैं आपकी recovery अच्छी है तो आपकी sleep अच्छी है sleep patterns अच्छे है तो आपकी recovery ते आपको अच्छा लगा मुझे और मैं आपको अनुस्का जी को और आपके दोनों के परिवार को निकट भविष की शुप गड़ी के लिए बहुत बहुत शुप कामनाई देता हूं धन्यवाद सेथ थैंक यू सो मच